Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। विकलांगों के लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि विकलांगों को 27 सितंबर 2024 तक आवेदन करना है और इन सात योजनाओं का लाभ आपको घर बैठे मिलेगा और आवेदन करने के लिए भी आपको कहीं पर नहीं जाना होगा, क्योंकि आवेदन के लिए भी शिविर लगाए जाएंगे और शिविर में इन योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। तो कहाँ पर यह शिविर लगाए जाएंगे और कौन-कौन सी योजनाओं का आपको लाभ मिलेगा, और अगर आपका यूडीआईडी कार्ड नहीं है तो वह भी बनाकर दिया जाएगा। तो साथियों, यह जो लाभ दिए जाएंगे, कौन-कौन सी योजनाओं के दिए जाएंगे और कहां पर दिए जाएंगे, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अगर आप एक दिव्यांग व्यक्ति हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे चलते हैं। देखिए, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट से जानकारी मिली है, दिव्यांगजनों के लिए राहत भरी खबर है। दफ्तरों के चक्कर लगाने की बजाय उन्हें एक स्थान पर प्रमाण पत्र जारी किए जाएंगे। यानी कि जो दिव्यांगजन पहले दफ्तरों के चक्कर लगाते थे, अब उन्हें चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है, एक स्थान पर ही उन्हें प्रमाण पत्र जारी किए जाएंगे। इसके लिए जिले की सभी छह पंचायत समितियों में दिव्यांगों के लिए शिविर लगेंगे। शिविर में तीन से सत्ताईस सितंबर तक आयोजित किए जाएंगे, यानी कि तीन तारीख से लेकर के सत्ताईस तारीख यानी कि सत्ताईस सितंबर तक यह शिविर लगेंगे। तो सत्ताईस सितंबर 2024 तक आपके पास मौका है। शिविरों में स्वावलंबन पोर्टल के माध्यम से दिव्यांगजनों को दिव्यांगता प्रमाण पत्र और यूडीआईडी कार्ड जारी किए जाएंगे। यानी कि जिन दिव्यांगजनों के पास दिव्यांग प्रमाण पत्र नहीं है उन्हें दिव्यांग प्रमाण पत्र दिए जाएंगे और जिसके पास यूडीआईडी कार्ड नहीं है उन्हें यूडीआईडी कार्ड बनाकर दिया जाएगा। साथ ही पात्र दिव्यांगों के लिए रोडवेज की ओर से यात्रा पास भी बनाए जाएंगे। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के जो सहायक निदेशक हैं श्री पवन कुमार गुप्ता जी से जो जानकारी मिली है, उन्होंने बताया कि शिविर में छात्रावास अधीक्षक कैंप से पूर्व संबंधित विकास अधिकारियों के समन्वय स्थापित कर सभी व्यवस्थाएं करेंगे। शिविर में एनजीओ का भी सहयोग लिया जाएगा। इंटर्नशिप कर रहे अभ्यर्थी दिव्यांगों को सूची के अनुसार दूरभाष पर संपर्क कर उन्हें निर्धारित तिथि व समय पर शिविर में शिविर स्थल पर कैंपों में आने के लिए सूचित करेंगे।
वहीं कनिष्ठ सहायक कैंपों में आने वाले दिव्यांगों को विशेष योग्यजन के लिए सभी प्रमुख सात योजनाओं में आवेदन कराकर उन्हें लाभ दिया जाएगा। साथ ही दैनिक रिपोर्ट निर्धारित प्रारूप में निदेशालय भी भिजवाई जाएगी। और कौन कौन सी योजनाओं का लाभ मिलेगा वह भी बताएंगे। शिविर सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक लगेंगे। शिविर में सी एम एच ओ, विकास अधिकारी, बाल विकास परियोजना अधिकारी, महिला एवं बाल विकास विभाग, डी ई ओ, जे डी सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, नगर परिषद पालिका के आयुक्त आदि सीसी अधिकारी, रोजगार, रोडवेज आदि विभागों के अधिकारी कर्मचारी मौजूद रहेंगे। जिले में अड़तीस हजार एक सौ उनतालीस दिव्यांगों ने आवेदन कर रखा है। इनमें से अट्ठाईस हजार से अधिक आवेदन विभिन्न खामियों के चलते पेंडिंग हैं। यानी कि जिन्होंने आवेदन किए थे उनके किसी न किसी गलती के कारण अट्ठाईस हजार आवेदन पेंडिंग है। ऐसे में शिविर के माध्यम से आवेदनों का निपटारा भी किया जाएगा। कब कहाँ लगेंगे शिविर? तीन सितंबर को पंचायत समिति करौली। अब यहाँ पर आप जानिए, यह जो शिविर दिव्यांगजनों के लिए लगेंगे वह राजस्थान राज्य सरकार के द्वारा लगाए जाएंगे और राजस्थान का जो करौली जिला है उसमें यह शिविर लगाए जाएंगे। जैसे तीन सितंबर को पंचायत समिति करौली, ग्यारह सितंबर को पंचायत समिति मासलपुर, बारह सितंबर को पंचायत समिति मंडरायल, अट्ठारह सितंबर को पंचायत समिति सपोटरा और चौबीस सितंबर को श्री महावीर जी, सत्ताईस सितंबर को पंचायत समिति हिंडौन सिटी में यह शिविर लगा जाएंगे। इन योजनाओं का लाभ मिलेगा। दिव्यांगजनों के लिए सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की ओर से संचालित संयुक्त सहायता अनुदान योजना, मुख्यमंत्री विशेष योग्यजन स्वरोजगार योजना, विशेष योग्यजन छात्रवृत्ति योजना, विशेष योग्यजन सुखद दाम्पत्य जीवन योजना, मुख्यमंत्री विशेष योग्यजन सम्मान पेंशन योजना, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निःशक्त पेंशन जैसी योजनाओं से इन्हें लाभान्वित किया जाएगा। तो साथियों, अगर आप राजस्थान के इस ज़िले के रहने वाले हैं और आपने भी आवेदन किया था और किसी कारण से आपका आवेदन पेंडिंग में है तो आप इन शिविरों में पहुंच करके अपने आवेदन को सही करा सकते हैं। आपका दिव्यांग प्रमाण पत्र नहीं है उसे बनवा सकते हैं, U D I D card नहीं है आप U D I D card भी बनवा सकते हैं। तो यही थी जानकारी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।